सेरनी की नजर काफी देर से एक भैसे के जुंड में रहती है और भैसे जैसे नदी को पार करने की कोशिस करते हैं वैसे ही सेरनी दोड़ के आती है और उसमें से एक भैसे को पर हमला कर देती है लेकिन वो भैसा कैसो ना कैसो करकी अपनी जान सेरनी से बचा लेता है तभी पी भैसों को छोड़कर वहां से भाग लेता है लेकिन सेरनी भैसे के बच्चे को नहीं छोड़ती तभी जुंड में से कुछ भैसे सेरनी को उपर हमला कर देते हैं और सेरनी फॉरन भैसों को छोड़कर वहां से भाग लेती है और भैसों का पूरा जुंड फिर से अपने आपको सुरचित महसूस करने लगता है